ग्रहन अक्षत्र तारे उर सितारे वदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारि बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रोव सादर जैसी क्रश्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारिधर बेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डैनिक राशीफल यह राशीफल है दस मईए दोहजार चोवीस शुक्रवार का दिन है वेशाक महा के शुक्लबक्ष की दुतिया तथा तरतिया तिति रहेगी इसी दिन अक्षय तरतिया का महा परवर हेगा भगवान स्री परशुराम जैन्ती इसी दिन मनाई जाएगी तो सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को अक्षय तरतिया की बहुत बहुत शुपकामनाई और बढाईया भगवान स्री लक्षमी नाराण जी का भरपूर आशिरवाद आप सभी के जीवन पर सदेव बना रहे आप सभी सुखी रहें, स्वास्त रहें, व्यास्त रहें, मस्त रहें रोहिनी नामक नक्षत्र होगा तथा व्रशवरासी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासूल की अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में होंगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुक्सान दायक सिद्ध होगा अगर किसी कारण वस पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़दा अवश्यक हो तो दही अत्वा जव खा करके यात्रा का आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो कि सुबह साड़े दस बजे से लेके दो पहर बारा बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शोब या मांगलिक कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हालाकि राहुकाल का निर्ने आप अपने ख्षित्र के पंचांग अथवा केलेंडर कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दी हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की मेस रासी में वहीं चंद्रमा की दी हम बात करें तो वरशव रासी में मंगल ग्रह मीन राशी में बुद्ध ग्रह मीन राशी में देव गुरु ब्रहस पती जो की वरशव रासी में शुक्र ग्रह मेंस राशी में शनिदेव कुम्ब राशी में राहुग्र मीन राशी में तथा केतू ग्रह कन्या राशी में विराजित रहेंगे। इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार व्रशाप करक कन्या व्रश्चिक मकर एवं मीन ये छे राशियां सबसे दिखभागिशा लेने वादी है कार्यक्षत्र में इनको उन्नति और प्रगतिक है उत्तम अउसर प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के सांसाथ नया काम नई जुम्मेदारी नया मुकाम भी इनको मिल सकता है तो खुल मिलाकर के इंचे राशी वालों के लिए देन सबसे खास साबित होगा सुर्यो 20 मिनिट पर होगा शुब मोर्ति की अगर हम बात करें तो शुक्रवार का दिन है अक्षय तृतिया का महापरवह सबसे पहला जो चोग्रिया रहेगा वो सुबह छे बजे से लेके साड़े साथ बजे तक चर का चुग्डिया रहेगा और सुबह साड़े साथ से लेकर के नो बजे तक लाब का चुग्डिया रहेगा तथा सुबह नो बजे से लेकर साड़े दस बजे तक अमरत का चुग्डिया रहेगा तता दो पहर बारा बजे से लेकर के डेड़ बजे तक शुब का चुग्रिया रहेगा और शाम के समय साड़े चार बजे से लेकर छे बजे तक चर का चुग्रिया रहेगा इस दोरान ये आप कोई भी शुक्काम करेंगे मांगलिक कारी करेंगे नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संयोग निर्मित हो सकता है अब हम आपको मेस से ले करके मिन सभी 12 राशी वालों का देनिक राशी भल बताने जा रहा है हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की कोई पुराना विवाद यदि चल रहा है तो आपसी सूजबूच से हल हो जाएगा जिससे रिष्टे दोबारा मधूर हो जाएंगे अपनी पिछली गलतियों से सीख लेकर के वर्तमान को सुधारने हेतु मनन करे और अपनी योजनाओं को क्रियानवित करे जल्दबाजी में कोई भी निर्णे न ले तथा पुरानी गलतियों को बिल्कुल भी न दोराएं किसी प्रकार का जूटा आरोप प्रत्यारोप आपके उपर लग सकता है अंजान व्यक्तियों के सलापर ध्यानने दे कर अपनी बनाई हुई नीतियों पर ही आपको काम करना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप हनुमान जी के मंदिर में कोई भी लाल फूल चड़ा देंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं व्रशबरासी की किसी विश् Character कारी को पूरा करने में आप की मेहनत आज कामियाब होगी जैसे घर और समाज में आपका योगडान रहेगा आपकी काम की तारीव और आपको मान सम्मान भी मीरेगा आपके आत्मिश्वास और स्वाभी मान में इजाफा होगा परन्तु अत्य आत्मिश्वास के कारण अपना कुछ नुकसान आप कर सकते हैं इसलिए इस प्रकार के कारियों से आपको बचना चाहिए उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में सफेद फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की आज कुछ समय आप अपनी रुची संबंधी कारियों में व्यतित करेंगे जैसे आप मैंसिक वर शारीरी ग्रूप से काफी हट तक अपने आपको उर्जावान महसूस करेंगे किसी खास उपलबधी को हासिल करने में आप सक्षम रहेंगे कुछ समय समाजिक गतिविधियों में आपका व्यतित होगा कोई ऐसा समाचार आपको मिलेगा जिससे मन में नकारात्मक विचार कुछ समय के लिए उत्पन होगे लेकिन बाद में सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा उपाय के रूप में गणेश जी को यदि आप दूर्वा चड़ा देंगे तो आपका दिन शुपलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आपकी विनम्रत तथा सहयोगी स्वभाव दूसरों के लिए मिसाल बनेगा तथा घर और आसपास के वातावरन में आपकी तारीफ और मान सम्मान जैसे इस्तिती रहेगी पडोसियों के साथ चल रहा कोई पुराना मदभेद दूर करने के लिए उत्तम समय है कभी कभी ऐसा लगेगा कि आपके स्वभाव की वज़े से लोग आपको उपयोग कर रहे हैं इसलिए किसी की मदट करने से पहले उसकी मनशा को समझना अति अवश्यक होगा वरन्या लोगों की बातों में आकर आप अपना नुकसान भी कर सकते हैं उपाई के रूप में यदि आप दही में शकर मिला करके संकर भगवान के मंदिर में दान करेंगे तो आपका देन शुफलदाई सावित होगा आपका भाग्यशाली अंक तीन होगा भाग्यशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की भविष्य संबंदी फेसलों को लेने के लिए आज बहुती उत्तम दिन है किसी अंजान व्यक्ति से अचानक मुलाकात आपके भाग्योदय संबंदी द्वार खोल सकती है योवर्ग अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत महसूस करेंगे परंतु उत्तेजना और क्रो अब हम बात करते हैं कन्याराशी की किसी भी परिस्तिती में अपने आत्मिश्वास वा आत्मबल को कमजोर न होने दे इस समय तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे और भाग्य आपका सायोग करेगा परिस्तितियों अनुकूल है इसका भरपूर उप्योग आपको करना चाहि संतान पक्ष की चिंता रहेगी विध्यार्तियों को अपने किसी विशेस कारी में सफलता प्राप्त होगी उपाई के रूप में यदिया भगवान गनेश जी के मंदिर में सफेद रंग का कोई भी फूल चला देंगे तो आपका देन शुफल दाई साबित होगा आपका भा बहुती सकारात्मक परिणाम आपको देंगे किसी खास व्यक्ति से मुलाकार लाबदायक सिद्ध होगी आपके रुके वे काम पूरे हो जाएंगे दिन भर कुछ व्यार्थ के कारियों में आप व्यस्त रहेंगे जिसकी वजह से ठकान वर चिर्चड़हट आप महसूस करें किसी को भी पैसा उधार देते समय चान बीन अवस्य करें क्योंकि वापसी के संभावना बहुती मुस्किल रग रही है इसलिए उधार पैसा देते समय बहुती साउधानी बरतनी की आउशक्ता होगी उपाई के रूप में भोजन के बाद एक लोंग इलाईची खाना आपक प्रिन तरीके से बना पाएंगे किसी प्रभावशाली व्यक्ति से मुलाकात आपको एक नई दिशा प्रदान करेगी पैत्रिक संभन्दी मामलों को सुलजाने के लिए देन बहुत ही शुब है पैसों का लें देन इस्तिगित रखे क्योंकि इसकी वजह से संभन्दों में दरार उतपड न हो सकती है घर के किसी सदस्य के स्वास्तु को लेकर चिंता रहेगी और कुछ महत्वपूर्ण काम इस्तिगित आपको करने पड़ सकते हैं नए जन संपर्क आपके लिए फाइदमन साबित होंगे उपाई के रूप में भोजन के बाद यदि आप कोई भी म वेक्स से काम लेना परिस्टियों को आपके पक्ष में करेगा बच्चों की किलकारी संबंदि शुप सूचना मिलने से परिवार में उत्सव भरा माहुल रहेगा किसी अटके हुए काम को पूरा करने के लिए उचित दिन है अपनी योजनाओं को कुरियानवित करने से पहल और उपाई के रूप में पक्षियों को छट के उपर दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आपके साथ कुछ ऐसी इस्तिती घटित होरने के वा उमी भवन वाहन संबंदी खर्योत फरिक्त में अपना समय अधिक्तम व्यतित होगा उस संबंद में दस्तावेज भली भांती आपको चेक करना चाहिए पैसो के लेंदेन में भी साउधानी बरतने की आउशकता होगी और उपाई के रूप में भगवान विश्नुजी के मं चने की डाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका बीला होगा अब हम बात करते हैं कुम्भराशी की अचानक ही नजदी की रिस्तोदारों के आगमन से घर में खुशी का वाटवरन रहेगा किस किसी विशेस मुद्दे पर विचार विमर्श होगा युवाओं को अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत मिलेगी और भविश्य संबन्दी फैसलों को लेने के लिए उनके अंदर हिम्मत आएगी कभी-कभी आपका शंकालू सुभाव आपके बंते कारियों में भर से निकलते समय यदि आप गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज ग्रह की इस्तितियां पूर्णता आपके पक्ष में है अर्थिक मामलों के लिए ठोस नरणे लाब दायक सिद्ध होंगे उपाए के रूप में यदि आप अपने मस्तक पर लाल कुमकुम का तिलक लगाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका गुलाब करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्का लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जाइसी क्रश्न सादर धन्यवाद